सदसिता अभयान जारी है और इसे कड़े में नेता प्रतिपक्षुत जस्वी यादव के नेत्रित्व में पार्टी के विधायक, विधान पार्शत और पार्टी के तमाम पदादिकारी राजधानी पटना में सदसिता अभयान चुलाने वाले हैं जोसको लेकर पार्टी के सब्यान के तहट एक करोर नए सदस्य बनाने का राज़द ने राष्ट्रिय जनता दल ने लक्ष रखा है। सबसे मुफीद जो तरीका है वो है सरस्ताव यहां जिसके जरी हमनों संबाद करती रहते हैं। करेपालक पतादिकारी नगर प्रबंदकों का तबादला हुआ है। एक सच नगर परिशद में करेपालक पतादिकारी की तैनाती हुई है और इसके पहले भूमी और राजस्व विभाग में बड़ा फेर बदल किया गया था। करेपालक पतादिकारी नगर प्रबंदकों का तबादला हुआ है। और यह सूची हम आपको आपके टीवी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। बिहार में तबादलों का दौर लगतार जारी है। नगर विकास एवं अवास्व भाग के कई अधिकारियों का तबादला। चलिए खबरों में आगे बढ़ेंगे और अब बात होगी अपराध की। अपराधियों का तांडव बिहार के तमाम हिस्सों में लगतार जारी है। शुरुआत करेंगे कटिहार से। गटिहार में अपराधियों ने दिन दहारे बड़ी वाड़ात को अंजाम दिया है। शनवार के सुबह अपराधियों ने वैवसाई दमपती को निशानब बनाते हुए ताबर तोड फाइरिंग की। और इस घटना में जहां वैवसाई की मौत हो गई वहीं उसकी पत्नी जखमी हो गई। गुलिबारी के इस घटना को उस वक्त अंजाम दिया गया जब दमपती मंदर से पूजा करके लोट रहे थे। जानकारी के मुताबिक गट्टी बालू के वैवसाई मेगनाति आदव और उनकी पत्नी मंदर से पूजा कर लोट रहे थे और इसे दोरान ये घटना हुई। गटना की सूशना मिलते ही मौके पर पहुँची पूलिस ने शब को कबजे में लेकर पोस्ट माटम के लिए भेजा और मामले की जाच में जुटी है। च्वेल ये लगतार प्राधियों का तांडव जाड़ी है और इस पर अधिक बात्चीत करते हैं हमारे साथ सहयोगी मनीश फोन लाइन पर जुड़े हैं।